हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। दोस्तों मैं आपको पढ़ा रहा था Judith Shakespeare by Virginia Woolf, Judith Shakespeare written by Virginia Woolf. तो इसकी मैं आपको एनालिसिस बता रहा था। शॉर्ट समरी मैंने पहले ही बता दिया था और उसके बाद मैंने कहा था लॉन्ग समरी यानी एनालिसिस आपको पढ़ाऊंगा, जिसमें मैं पॉइंट टू पॉइंट बात कर रहा था। तो अभी तक मैंने आपको एनालिसिस में एट पॉइंट शायद बताए हैं, यानी कि, अ, एक पार्ट आया है और मैंने बताया था जो एनालिसिस है कम्प्लीटली थ्री पार्ट में आएगा, तीन पार्ट में पूरी तरीके से एनालिसिस समाप्त हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज दूसरे पार्ट में हम लोग को कहाँ से स्टार्ट करना है और क्या पढ़ना है, देखते हैं आगे। तो फर्स्ट पार्ट में मुझे लगता है मैंने आपको एट पॉइंट बता दिए थे, एट, आठ, ओके। उसके आगे हम लोग को देखना है नौवे पॉइंट से। तो चलिए देखते हैं। देखिए, Woolf alludes to the privileges enjoyed by the male child. Woolf यानी वर्जीनिया वुल्फ, एल्यूड्स का मतलब जिक्र करती हैं, संकेत करती हैं, किसकी तरफ? टू the privileges. Privilege मतलब होता है सुख सुविधा या विशेषाधिकार, यानी जो विशेषाधिकार थे, किसको विशेषाधिकार मिले थे? Enjoyed by the male child, यानी कि जो लड़के होते थे, मेल चाइल्ड का मतलब लड़के, वो जो इंजॉय करते थे, जिस सुविधा का आनंद उठाते थे, जो उनको विशेषाधिकार मिले थे, उसकी ओर संकेत करती हैं वर्जीनिया वुल्फ, यानी उसका भी जिक्र करती हैं कि कौन-कौन सी सुविधाएं उनको मिली थी। Virginia alludes to the privileges as enjoyed by the male child. Okay, privilege का मतलब सुख सुविधा या विशेषाधिकार। शेक्सपियर वॉज फ्री, कौन कौन सी सुविधा था? Shakespeare was free to study, यानी पढ़ने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र थे, कोई रोक टोक नहीं, जो मन कहे जो पढ़े, जहाँ मन कहे जहाँ पढ़े। सीक सेक्सुअल एक्सपीरियंस, यानी प्यार रोमांस करने का भी उनको पूरा का पूरा अधिकार था, कोई किसी प्रकार की पाबंदी उन पर नहीं थी। ओके, सीक का मतलब ग्रहण करना, सेक्सुअल एक्सपीरियंस का मतलब सेक्सुअल अनुभव। ओके, यही जो आजकल होता है प्यार मोहब्बत, तो इसको भी करने के लिए वो पूरी तरीके से स्वतंत्र थे। लीव होम, घर छोड़ने के लिए भी पूरी तरीके से स्वतंत्र थे, मतलब घर से भाग जाना, घर से बाहर रहना, बाहर घूमना, इसके लिए भी स्वतंत्र थे। एंड एक्ट, और कोई भी काम करने के लिए भी स्वतंत्र थे। एंड राइट, और लिखने के लिए भी स्वतंत्र थे, यानी लिखने, पढ़ने, घर से आने जाने, काम करने, रोमांस करने, पढ़ने, मतलब कुछ भी करें, इस सब के लिए वो स्वतंत्र थे विलियम शेक्सपियर।
ओके, तो ये नौवां पॉइंट आपको समझ में आया होगा। आगे देखिए दसवां point, Shakespeare's wonderfully and extraordinary gifted sister Judith remained at home. Shakespeare की जो सबसे आश्चर्यजनक और असाधारण प्रतिभाशाली बहन थी वो कौन थी? Judith Shakespeare remained at home, जो कि घर पर ही रह गई, उसको बाहर जाने का मौका ही नहीं दिया गया। वंडरफुली का मतलब आश्चर्यजनक रूप से, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली का मतलब होता है असाधारण रूप से, गिफ्टेड का मतलब प्रतिभाशाली। यहाँ पर उपहार नहीं होगा, ओके, गिफ्टेड का मतलब प्रतिभाशाली, यानी कि शेक्सपियर्स की जो बहन थी वो आश्चर्यजनक रूप से, असाधारण रूप से प्रतिभाशाली बहन थी। जूडिथ रिमेन एट होम, और वो घर पर ही रह गई, मतलब जो उसकी बहन थी जूडिथ, जो काफ़ी प्रतिभाशाली, असाधारण पूर्ण तरीके से, आश्चर्यजनक तरीके से अद्भुत थी, प्रतिभाशाली थी, बहुत टैलेंट था उसमें, वो घर पर ही रह गई, उसको कहीं जाने का मौका ही नहीं दिया गया। She was as adventurous, adventurous का मतलब जोखिम वाला काम करने वाली, मतलब साहसी आप कह सकते हैं, ब्रेव कह सकते हैं, बहादुर। शी वॉज एज एडवेंचरस, वो उतना ही साहसी थी, एज इंथियोस्टिक, और उतना ही इंथियोस्टिक मतलब एनर्जी फुल, जिसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी हो, जोशीला जिसे कहते हैं, उतनी ही जोशीली थी, एनर्जी फुल थी, ओके, उत्साही, यानी वो उतनी ही साहसी थी, उतनी ही उत्साही थी। एज वाइल्ड, उतनी ही वाइल्ड का मतलब जानवर नहीं, उतनी ही ताकतवर थी। एज इमेजिनेटिव, उतनी ही काल्पनिक थी, कल्पना करने वाली। एज ईगर, उतनी ही उत्सुक थी किसी काम को करने के लिए। एज क्रिएटिव, और उतनी ही निर्माण करने वाली थी। क्रिएटिव का मतलब जो किसी चीज़ का निर्माण कर सके, जैसे कोई बुक लिखता है, कोई कुछ और काम कर सकता है, तो क्रिएटिव उसको बोलते हैं। उतनी ही क्रिएटिव भी थी। एज लाइवली, लाइवली का मतलब जिंदा दिली, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा जोश हो। लगभग लगभग सारे वर्ड का मतलब एक ही है, बट थोड़ा थोड़ा डिफरेंट होता है। तो उतना लाइवली थी यानी सजीव, मतलब जोश से भरी हुई थी। एंड एज एगोग, और उतनी ही आतुर थी, टू सी, देखने के लिए, द वर्ल्ड, संसार को, एज ही वाज, जितना कि वो था। यानी जित-, जितना साहसी, जितना उत्सुक, जितना आतुर, जितना जोशीला शेक्सपियर था कि हम संसार में फेमस हो जाएं, संसार को पूरी तरीके से देखें, उतनी ही जोशीली, आतुर, बहादुर कौन थी? उसकी बहन Judith Shakespeare. She was not sent to school, लेकिन उसको स्कूल भेजा ही नहीं गया। ओके, तो ये ग्यारह पॉइंट मैंने आपको कंप्लीट करा दिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट।
Also she had no chance of learning grammar and logic. Grammar सीखने का, लर्निंग ग्रामर का मतलब ग्रामर सीखने का, एंड लॉजिक और तर्क शक्ति यानी तर्कशास्त्र को सीखने का, शी हैड नो चांस, उसे कोई मौका ही नहीं मिला। आल्सो का मतलब भी, यानी कि शी हैड नो चांस, उसे कोई मौका नहीं मिला, कोई मौका नहीं दिया गया, of learning grammar and logic, grammar और लॉजिक को सीखने का यानी कि व्याकरण और तर्कशास्त्र को सीखने का भी मौका उसको नहीं दिया गया। Was not allowed to read Horace and Virgil, Horace और वर्जिल के किताबों को भी पढ़ने का मौका नहीं दिया गया उसको। वॉज नॉट अलाउड, अनुमति नहीं दी गई, टू रीड पढ़ने का, हॉरेस एंड वर्जिल, हॉरेस और वर्जिल को, यानी ये जो विद्वान थे जिनको शेक्सपियर ने पढ़ा था, लेकिन शेक्सपियर ने पढ़ा था लेकिन इनकी बहन judith Shakespeare को पढ़ने का मौका नहीं दिया गया कि ये भी थोड़ा सा हॉरेस और वर्जिल के बारे में जान ले, इनको मौका ही नहीं दिया गया। Not allowed to read Horace and Virgil. Okay, समझ में आया होगा। Whenever she picked up a book to read, जब कभी भी ये चुपके से एक बुक उठा लेती थी पढ़ने के लिए, when ever जब कभी, शी पिक्ड अप वो चुन लेती थी यानी उठा लेती थी, ए बुक एक किताब टू रीड पढ़ने के लिए, जब कभी भी ये चुपके से विलियम शेक्सपियर की एक बुक उठा लेती थी पढ़ने के लिए, तो क्या होता था, his parents would discourage her, उसके जो पेरेंट्स यानी माता पिता थे, वुड डिस्करेज हर, उसको निरुत्साहित कर देते थे, हतोत्साहित कर देते थे। एक होता है उत्साहित और एक होता है हतोत्साहित। उत्साहित का मतलब आपको आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहन देना कि चलिए पढ़, अगर आप बुक पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे पद पर जाएंगे, कामयाब होंगे। लेकिन एक होता है कि बहुत लोग कहते हैं भाई बुक पढ़ने से क्या फ़ायदा, कोई नौकरी तो मिल नहीं जाएगी, इतने बेरोज़गार बैठे हैं, तुम भी बुक पढ़ के ऐसे डिग्री लेकर बैठोगे। तो ऐसे उसके माता पिता जो थे उसको डिस्करेज कर, कर देते थे, हतोत्साहित कर देते थे, निरुत्साहित कर देते थे। They told her, वे उसे कहते थे, टू मेंड की ध्यान दो, मेंड का मतलब ध्यान देना, द स्टॉकिंग्स का मतलब घर के जो कामकाज हैं उन पर। वैसे स्टॉकिंग्स का मतलब होता है मोजा, लेकिन यहाँ पर मोजे का कोई सेंस नहीं आ रहा है, इसलिए उसे कहते थे तुम घर के कामकाज को करने पर ध्यान दो, और या फिर माइंड ध्यान दो, to sorry mind the stew, stew का मतलब खाना पकाने यानी कुकिंग करने पर ध्यान दो, स्ट्यू का मतलब कुकिंग करना यानी खाना पकाना बनाना, उस पर ध्यान दो। एंड और not to the moon, not to the moon, moon का मतलब तल्लीन होना, दिमाग लगाना। बहुत जैसे होता नहीं, कोई कोई व्यक्ति, कोई कोई छात्र होता है बहुत दिमाग लगा करके बुक को पढ़ता है, बहुत तल्लीन एकदम इंटरेस्ट लेकर के बुक को पढ़ता है। तो कहती हैं या जिसमें कहते हैं रुझान बहुत होता है, बहुत इच्छा होती है, झुक जाना। कहती है नॉट टू द मून, झुको मत यानी इंटरेस्ट मत लो, अबाउट विद बुक्स, बुकों के साथ, एंड पेपर्स, और ये जो पेपर होते हैं यानी इनमें ज़्यादा तल्लीन मत हो, इनकी तरफ ज़्यादा मत झुको। ओके, तो ये उसके माता-पिता उसको खुद राय देते थे। आप सोचिए पहले का जो सोसाइटी था ऐसा था कि माता-पिता ही रोकते थे, तो फिर अदर की बात ही अलग है। Judith is chastised by her parents if she happens to pick up a book. Chastised का मतलब होता है दंडित किया जाना या सजा देना, ओके, और पिकअप का मतलब उठाना। जूडिथ इज चैस्टाइज्ड, जूडिथ को सजा दिया जाता था, दंडित किया जाता था, बाय हर पेरेंट्स, उसके पेरेंट्स के द्वारा, यानी उसके माता-पिता उसको सजा देते थे। इफ़ यदि, she happens to pick up, वो उठा लेती थी, ए बुक, एक किताब। मान लीजिए वो अपने भाई का, विलियम शेक्सपियर का कोई बुक उठा ली पढ़ने के लिए, तो उसके माता-पिता देख लेते थे तो क्या करते थे, उसको सजा देते थे। एज क्योंकि शी इज इनविटेबली अबेंडनिंग, वो अनिवार्य रूप से छोड़ रही थी। इनविटेबली का मतलब अनिवार्य रूप से, अबेंडनिंग का मतलब छोड़ना, वो अनिवार्य रूप से छोड़ रही है या थी। सम हाउस होल्ड कोर्स, घर के कामों को, कुछ घर के कामों को। हाउस होल्ड कोर्स का मतलब घर के कामकाज, घरेलू कामकाज, क्योंकि घर के कुछ कामकाज ऐसे थे जिनको वो नेगलेक्ट कर रही थी, उनको कर नहीं रही थी। To which she should be attending, जिसकी ओर उसे ध्यान देना चाहिए था। उसके माता-पिता उससे कहते थे, जब मारते थे, सजा देते थे, तो उससे कहते थे मैं कुछ दिन से देख रहा हूँ कि तुम घरेलू कामकाज में ध्यान नहीं दे रहे हो, जो कि तुम्हें करना चाहिए वास्तव में। ओके, तो उसको सजा देते थे जब वो बुक पढ़ती थी या घरेलू कामकाज नहीं करती थी। वही यहाँ पर लिखा है, as she is innovate, inevitably abandoning, inevitably का मतलब अनिवार्य रूप से, अबेंडनिंग का मतलब छोड़ रही थी, सम हाउस होल्ड कोर्स, घर के कामकाजों को, यानी घरेलू कामकाजों को छोड़ रही थी। टू विच, जिसको शी शुड बी अटेंडिंग, उसको अटेंड करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, करना चाहिए, जिस काम को उसे करना चाहिए उसको छोड़ रही थी, इसलिए उसको सज़ा दी जाती थी। जूडिथ कन्फ्रॉन्ट्स, कन्फ्रॉन्ट्स का मतलब सामना करती थी। जूडिथ कन्फ्रॉन्ट्स, जूडिथ सामना करती है। प्रोहिबिशंस मतलब मनाही का, यानी बाधा का। जैसे जब वो पढ़ती थी या कोई काम करती थी अपने मन का, पढ़ने का, कहीं बाहर जाने का, तो उसको रोक दिया जाता था, मना कर दिया जाता था, उसे मनाही बोलते हैं, ओके, प्रोहिबिशंस। तो उसको उस बाधा का यानी रुकावट का सामना करना पड़ता था। वेयर इवर शी टर्न्स, जहाँ कहीं भी वो अपने मन का काम करती थी, मतलब जहाँ कहीं भी वो पढ़, बुक पढ़ती थी या कहीं बाहर जाना चाहती थी, तो उसे बाधा का सामना करना पड़ता था, यानी बाधा कौन डालता था? उसके पेरेंट्स। ओके, तो ये लाइन थोड़ा सा हो सकता है आपको ना समझ में आई हो, लेकिन थोड़ा सा पीछे करके फिर से आप देखिए तब आपको समझ में आएगी। फिर देखिए next point, they were substantial people, वे सब्सटेंशियल पीपुल थे यानी अच्छे लोग थे। उसके माता पिता जो थे समझदार लोग थे, यानी judith shakespeare के जो पेरेंट्स थे वो समझदार थे। Who knew, और वो जानते थे द कंडीशंस ऑफ लाइफ, जीवन की स्थितियों को, फॉर ए वुमेन, एक औरत के, एक औरत के लिए उस समय क्या स्थितियाँ थीं, उसके जीवन में क्या-क्या कंडीशंस आती थी, उन सबको उनके माता-पिता जानते थे। एंड लव्ड देयर डॉटर, और अपने पुत्री को प्यार भी करते थे। सो दे स्पोक शार्पली, इसलिए जब वे, इसलिए सो इसलिए दे स्पोक, वे बोलते थे शार्पली मतलब तीखी आवाज़ में, जोर से, बट काइंडली, लेकिन फिर भी प्यार से बोलते थे, क्योंकि उसके माता पिता जो थे judith shakespeare के, वो भी जानते थे कि समाज ही कुछ ऐसा है कि लड़कियों को पढ़ने नहीं दिया जा रहा है। मान लीजिए मैं अभी भेज भी दूँ पढ़ने के लिए तो समाज क्या कहेगा कि ऐसा होता नहीं कि अगर आप अभी ये जो इसके माता पिता अगर भेज दें तो समाज उल्टा सीधा बात कहेगा, बेइज्जती करेगा इनके माता पिता की। तो उसके माता पिता अच्छे थे, समझदार थे, सब्सटेंशियल थे, लेकिन क्या करो भेज नहीं सकते थे। इसलिए जब वो उसको मना करते थे कि बुक ना पढ़ो तो शार्पली मना करते थे, मतलब तीखी आवाज़ में गुस्से से मना करते थे, लेकिन गुस्से में भी क्या होता था, काइंडली यानी प्यार होता था, विनम्रता होती थी। ओके, क्योंकि वो भी कंडीशन जानते थे कि ये सही कंडीशन नहीं, लेकिन कर भी क्या सकते थे, जीवन के कंडीशन को उस समय जानते थे कि इनको भी अधिकार मिलना चाहिए, लेकिन अब इनके एक लोग के कहने से तो अधिकार मिल नहीं जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा वो भी डांट देते थे प्यार से कि बेटी मत पढ़ो, समाज ही ऐसा है, क्या कर लेंगे। ओके, अब देखिए ये जो पॉइंट है पंद्रहवा पॉइंट, ये थोड़ा सा आपको समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी और मुझे भी इसका थोड़ा सा अर्थ, अ, सही से नहीं पता है। क्या है कि देखिए आप लोग पता कीजिए और मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में क्या है। She scribbled some pages up in an apple loft on the sly, but she hide them और set fire to them. She scribbled some pages, वो कुछ पेजों को घसीटती है, स्क्राइबल्ड का मतलब घसीटती है, अप मतलब ऊपर, in an apple loft, एप्पल लॉट लॉफ्ट में, यानी कि कहने लॉफ्ट का मतलब क्या होता है, अटारी या मचान। ऐसे सीढ़ियाँ के जो सीढ़ी होती हैं उनके किनारे जो लगा होता है शायद उसी को बोलते हैं। तो वो एप्पल का जो मचान था, यानी एप्पल का मतलब एप्पल के पेड़ का लकड़ी से बना था वो मचान, उस पर पेजों को घसीटती है। ऑन द स्लाई, स्लाई मतलब धूर्तता। उसने उस पेज में क्या लिखा था, धूर्त, धूर्तता यानी मक्कारी पर कुछ लिखा था। स्लाई का मतलब मक्कारी या धूर्तता। उन पेजों पर उसने मक्कारी के टॉपिक पर कुछ लिखा था और उन पेजों को क्या करती है, एप्पल के मचान यानी अटारी पर घसीटती है। बट लेकिन सी हाइड देम, वो उसे छिपा लेती थी और सेट फायर टू देम, या फिर उनको आग में झोंक देती थी, मतलब जला देती थी। उसको व्यक्त नहीं, जैसे क्योंकि उनको लिखने का अधिकार नहीं था ना, तो जैसे वो किसी टॉपिक पर लिखती भी थी तो या तो उनको छुपा करके रख लेती थी या तो फिर उनको जला देती थी। तो हो सकता है लाइन आपको समझ में आई हो, लेकिन मुझे थोड़ा सा एन एप्पल लॉफ्ट नहीं समझ में आ रहा है क्या है, आप देखिएगा, मुझे भी बताइएगा कमेंट बॉक्स में। Okay, if those day sorry in those days, उन समय यानी उस समय, women were not supposed to be writers, इनको सपोज नहीं किया जाता था, माना नहीं जाता था। राइटर मतलब लेखक, औरतों को लेखक नहीं माना जाता था कि ये भी लिख सकती हैं, उनको नहीं माना जाता था। So they had to hide, इसलिए उन्हें हाइड करना पड़ता था, और blot out what they had written, या फिर उनको ब्लॉट आउट मतलब जला देना, बर्बाद कर देना पड़ता था जो कुछ उन्हें लिखा है, क्योंकि उस समय इनको राइटर नहीं माना जाता था, इसलिए ये कुछ लिखती भी थी तो उसको या तो ये जला देती थी, छिपा लेती थी, बर्बाद कर देती थी, मतलब किसी को दिखाती नहीं थी। नेक्स्ट पॉइंट यानी सोलहवां point, before she was out of her teens she was betrothed to the son of a neighbouring wool stapler son. Before के पहले, she was out of her teens यानी उसकी टीन्स के पहले, जूडिथ की टीन्स का मतलब जब आप शादी के लायक हो जाते हैं तो वो अवस्था आपकी टीन्स कहलाती है, मतलब आप कुंवारी हो गई एक प्रकार से, आपकी शादी होने लायक है, जैसे लड़कों में जवान कहते हैं तो वही ठीक है। ओके, तो वो जवान भी नहीं हुई थी, यानी कि शादी करने लायक भी नहीं थी, यानी उसकी एज उसमें चौदह पंद्रह कह सकते हैं। तभी क्या होता है, शी वॉज बिट्रोथेड, उसकी मंगनी करा दी जाती है, उसकी मंगनी हो जाती है, यानी शादी की उम्र हुई नहीं थी उसके पहले उसकी मंगनी करा दी गई। किससे? To the son of a neighbouring wool staplers, उसका एक पड़ोसी था वूल स्टेपलर्स, उसी के बेटे से। टू द सन यानी बेटे से, of a neighbouring wool stapler son, जो कि पड़ोसी था, नेबरिंग का मतलब पड़ोसी था, Wool stapler son, okay, wool staplers के बेटे के साथ उसकी मंगनी हो गई, शादी तय हो गई। तो ये सोलह पॉइंट मैंने आपको पढ़ा दिया। अब इसके छः सात पॉइंट जो भी हैं बचे हैं उसको मैं पढ़ा दूंगा लास्ट पार्ट में। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को।